Hello my dear students and welcome to Mint Talk India. आज के इस वीडियो में हम आपके NCERT class fifth English का unit number two lesson FLYING TOGETHER पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले लेसन के नाम का मतलब फ्लाइंग मतलब उड़ना, टुगेदर मतलब साथ में। तो फिर इस चैप्टर में हम ऐसी एक चीज़ पढ़ने वाले हैं जो हम सबके साथ करते हैं। साथ में करना, सबके साथ रहना, एक दूसरे की मदद करना हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद हो सकता है, हम उस चीज़ को और भी अच्छी तरीके से समझेंगे। आपने तो वो कहावत सुनी होगी ना, यूनिटी is strength. एक साथ रहने में ही सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। और ये जो कहानी हम पढ़ने वाले हैं, इस कहानी को पंचतंत्र की बुक में से लिया गया है। पंचतंत्र क्या है? ये एक स्टोरी बुक है जो खास बच्चों के लिए बनी है और इसमें हमें बहुत अच्छी अच्छी स्टोरीज पढ़ने को मिलती हैं, जिससे हम बहुत अच्छी अच्छी बातें सीख सकते हैं, हमें मॉरल वैल्यूज़ मिलता है। तो ये कहानी उसी बुक में से ली हुई एक कहानी है। तो चैप्टर को शुरू करने के पहले सबसे पहले हम ये पढ़ेंगे, what are some of the things your parents and your teachers tell you to do on time. ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपके पेरेंट्स, आपके मम्मी पापा और आपके टीचर्स हमेशा आपको समय पे करने को बोला करते हैं। जैसे समय पे जल्दी जल्दी सुबह को उठा करो, अपना काम समय पे पूरा कर लिया करो, अपना स्कूल बैग सोने से पहले पैक करके ही सोया करो, अपनी सारी चीज़ों को हमेशा जगह पर रखा करो और अपना सारा काम समय पे किया करो। समय को इतना इम्पोर्टेंस क्यों दिया जाता है? और अगर आप उनकी कही हुई बातों को समय पे पूरा नहीं करते तो आपको कौन सी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है बाद में। जैसे अगर आप सुबह-सुबह उठने में देर करते हैं, जल्दी नहीं उठते हैं, तो शायद आपकी स्कूल बस मिस हो जाएगी। अगर आप अपना होमवर्क नहीं करते तो शायद आपको मैडम से डांट पड़ सकती है। अगर आप अपना स्कूल बैग ठीक से पैक करना भूल गए तो शायद कोई इम्पोर्टेंट नोटबुक या फिर एक्टिविटी करने की चीज़ें आप घर में ही भूल कर स्कूल चले जाएंगे और आपका काम अधूरा रह जाएगा। ये सब चीज़ें मम्मी पापा लोगों को, टीचर्स को इसीलिए पता है क्योंकि वो भी कभी बच्चे थे और उन्हें भी इस चीज़ का एक्सपीरियंस है, उन्हें इस चीज़ का पता है कि ये सारी गलतियाँ छोटे उम्र में बच्चे करते हैं और इसीलिए बच्चों को सिखाना होता है। तो चलिए पढ़ते हैं एक सुंदर सी स्टोरी और सीखते हैं कि हम हमारी ज़िंदगी को और भी खूबसूरत कैसे बना सकते हैं सबके साथ मिलके। So let's start. Deep in a forest, एक जंगल में, बहुत ही घने जंगल के अंदर, stood a very tall tree, खड़ा था एक बहुत लंबा सा पेड़। स्टूड है स्टैंड का past tense. A very tall tree, एक बहुत ही लंबा सा पेड़।
इट्स लीफी ब्रांचेस, उसके पत्तों से भरी हुई शाखाएं, स्प्रेड आउट, फैली हुई थी, लाइक स्ट्रॉन्ग आर्म्स, जैसे कि किसी की मजबूत बाहें। जैसे हम या फिर कोई भी बड़ा लंबा चौड़ा सा इंसान जब खड़ा होता है उसकी बाहें एकदम स्ट्रांग होती है, वो कितने भी किलोग्राम्स का भार आराम से अपने दोनों हाथों में उठा सकता है। तो एक लंबे चौड़े पेड़ को भी देख के ऐसा लगता है कि जैसे एक स्ट्रॉन्ग मैन खड़ा है और उसके लंबे चौड़े आर्म्स पूरे पेड़ का भार उठाए खड़े हैं। This tree was the home of a flock of wild geese. ये जो पेड़ था वो घर था एक वाइल्ड गीज के झुंड का। फ्लॉक ऑफ अ बर्ड एक कलेक्टिव नाउन है जिसका मतलब एक ग्रुप होता है, पक्षियों का ग्रुप। और इस पेड़ पे कौन से पक्षी रहते थे? वाइल्ड गीज। गीज है गूज का प्लूरल फॉर्म, मतलब one goose and many geese. Geese एक बतख जैसे दिखने वाला पक्षी होता है, लेकिन जो बतख से थोड़ा डिफरेंट होता है, उसकी चोंच अलग होती है, उसके पंख थोड़े से अलग होते हैं। तो इस पेड़ पे गीज का एक झुंड रहता था। दे फेल्ट सेफ देयर, उन्हें इस पेड़ के ऊपर रहने में सुरक्षा महसूस होती थी। फेल्ट फील का पास्ट टेंस होता है और उन्हें कैसा फील होता था? सेफ फील होता था, सुरक्षित महसूस होता था। उन्हें सुरक्षित महसूस क्यों होता था? क्योंकि अगर आप किसी टॉल ट्री को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ऊपर जहाँ पे पत्तों से भरे हुए उनकी शाखाएं हैं, यहाँ तक पहुँचना किसी भी इंसान के लिए या फिर जानवर के लिए बहुत मुश्किल होता है। इतना लंबा सा पेड़ चढ़ना आसान काम है क्या? बिल्कुल नहीं। इसीलिए यहाँ पे जो भी चिड़िया घोंसला बना के रहेगी, अपना घर बना के रहेगी, उन तक कोई भी जानवर या फिर इंसान, हंटर नहीं पहुँच पाएगा और वो सुरक्षित रहेंगे। One of the geese was a wise old bird. इन सभी गीज में से एक गूज ऐसा था जो बहुत ही वाइज और बूढ़ा बर्ड था। वाइज क्या होता है? वाइज एक ऐसे इंसान को या फिर एक ऐसे व्यक्ति को बोला जाता है जिन्हें बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज हो, जो बहुत ही एक्सपीरियंस्ड हो, काफ़ी बातें जानता हो। एक्सपीरियंस होने का मतलब अपनी ज़िंदगी में उसने बहुत सारी चीज़ें सीखी थी। तो यहाँ पे ये जो चश्मा पहने हम इस गूस को देख सकते हैं, ये बहुत ही बुद्धिमान और इंटेलिजेंट गीज था। He was a wise old bird. एक दिन उसने देखा, he noticed a small creeper at the foot of the tree. एक छोटे से क्रीपर को पेड़ के नीचे।
सबसे पहले क्रीपर क्या होता है? क्रीपर कोई भी प्लांट को बोला जाता है जो ज़मीन पे बढ़ता है या फिर किसी भी पेड़ के सहारे या फिर किसी भी दीवार के सहारे ऊपर बढ़ता जाता है। तो फिर एक दिन इस वाइज ओल्ड गूज ने देखा कि एक छोटा सा क्रीपर, यानी कि एक ऐसा पेड़ जो दूसरे पेड़ के सहारे आगे बढ़ता है, लंबा चौड़ा होता है, ऐसा एक क्रीपर वाला प्लांट इस पेड़ के फुट के नीचे बढ़ रहा था, at the foot of the tree. Foot क्या होता है? फीट का प्लूरल। जैसे हमारे पाँव होते हैं, वैसे तो पेड़ के पाँव नहीं होते, लेकिन पेड़ जिस जगह पे ज़मीन को टाइटली पकड़ के खड़ा रहता है उसी जगह को पेड़ का फुट बोला गया है। और इसी जगह पे इस वाइज बर्ड ने एक क्रीपर को बढ़ते हुए देखा। उसने कहा, ही स्पोक, स्पोक होता है स्पीक का past tense. He spoke to the other birds about it. उसने बाकी पक्षियों को इस क्रीपर के बारे में बताया। Do you see that creeper? क्या तुम उस क्रीपर को देख सकते हो? He said to them, let us destroy it. चलो हम उसे डैमेज कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं, उस क्रीपर को ख़त्म कर देते हैं। Why must we destroy it? Asked the geese in surprise. बाकी के जितने भी गीज थे उन्होंने हैरान होके पूछा, क्यों, हमें उसे क्यों नष्ट कर देना चाहिए? It is so small, ये इतना छोटा सा तो है। What harm it can do, ये हमारा क्या नुकसान पहुंचा सकता है? हार्म मतलब नुकसान पहुंचाना। वाइज गूज ने बोला, my friends, मेरे दोस्तों, replied the wise old bird, that little creeper will soon grow. वो वाला छोटा सा जो क्रीपर है वो हमेशा छोटा तो नहीं रहेगा, वो जल्दी ही बड़ा हो जाएगा, ग्रो करेगा। And as it creeps up this tree, और जैसे जैसे वो इस ट्री पे बढ़ता जाएगा, क्रीप्स का मतलब टू मूव फॉरवर्ड स्लोली, धीरे धीरे आगे बढ़ना। जैसे जैसे ये छोटा सा क्रीपर धीरे धीरे करके आगे बढ़ता जाएगा, it will become thick and strong. ये छोटा सा पतला सा प्लांट ज़्यादा मोटा बन जाएगा और ज़्यादा सख्त, स्ट्रॉन्ग बन जाएगा, मजबूत बन जाएगा। तो आपने अपने ईवीएस में पढ़ा है, जब प्लांट्स छोटे होते हैं उनका जो स्टेम होता है वो ग्रीन कलर का पतला सा कमज़ोर होता है, और जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है वो ब्राउन कलर का मोटा और मजबूत होता जाता है और उसे तोड़ना या फिर काटना मुश्किल हो जाता है। फिर सभी पक्षियों ने बोला, व्हाट ऑफ दैट, क्या वो छोटा सा पौधा, what harm can a creeper do us, एक छोटा सा क्रीपर हमें क्या नुकसान पहुंचा सकता है? वाइज बर्ड ने कहा, don't you see, replied the wise bird, क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता?
With the help of that creeper, उस क्रीपर का सहारा लेके, it will be possible for someone, ये मुमकिन होगा किसी के लिए, पॉसिबल मीन्स मुमकिन होना, फॉर समवन किसी के लिए भी, टू क्लाइंब दिस ट्री, इस पेड़ पे चढ़ना। भले ही ये क्रीपर हमारा कुछ हार्म नहीं करेगी, लेकिन इस क्रीपर के सहारे, इस क्रीपर की मदद लेके कोई भी इस पेड़ पे क्लाइंब कर सकता है, चढ़ सकता है। A hunter can come up, एक शिकारी ऊपर आ सकता है, एंड किल अस ऑल, और हम सबको मार डाल सकता है। तो फिर उस समय हमारा तो नुकसान हो जाएगा, हम सब मारे जाएंगे। लेकिन फिर भी बाकी सभी गीज समझ नहीं पा रहे थे। Well, there's no hurry, they replied. उन्होंने उत्तर दिया कि वेल, अभी तो कोई जल्दबाजी नहीं है। हरी मीन्स कोई भी जल्दबाजी नहीं है। The creeper is very small, वो वाला क्रीपर अभी भी बहुत छोटा है, अभी बहुत टाइम है। It would be a pity to destroy it now, अभी तो बहुत दुख की बात होगी। पिटी मतलब समथिंग that causes sadness और डिसअपॉइंटमेंट, कि अभी तो इतने छोटे से पौधे को उखाड़ के फेंकना या फिर काटना बहुत दुख की बात होगी, अभी हम इसे नष्ट नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी वाइज बर्ड बोलते रहे, destroy the creeper while it is still young, the old bird advised. उस बूढ़े वाइज बर्ड ने सबको सलाह दी, सजेशन दिया। नाउ इट इज टेंडर, अभी ये छोटा सा क्रीपर पतला है। टेंडर क्या होता है? एक ऐसी चीज़ जो सॉफ्ट होती है, आसानी से काटी जा सकती है। तो इसीलिए वाइज बर्ड ने कहा अभी तो ये छोटा सा जो क्रीपर है वो सॉफ्ट है, आराम से काटी जा सकती है, हम अपने चोंच से उस क्रीपर को काट सकते हैं। And you can cut it easily, और तुम आराम से अपनी चोंच से उस क्रीपर को काट सकते हो। लेटर, बाद में, इट विल बिकम हार्ड, ये क्रीपर बहुत ही सख्त हो जाएगा। And you will not be able to cut it, और तुम इसे आसानी से काट नहीं पाओगे। तब क्या करोगे? काट भी नहीं पाओगे और उसे उसकी जगह से हटा भी नहीं पाओगे। फिर क्या करेंगे? फिर भी सब गीज ने बोला, we will see, we will see, हम देख लेंगे, देख लेंगे, बाद में देख लेंगे। Answered the birds, but they did not destroy the creeper. लेकिन उन सब ने वाइज ओल्ड बर्ड की बात नहीं मानी और उस क्रीपर को नष्ट नहीं किया। They forgot the wise old bird's advice. वे सब उस बूढ़े एक्सपीरियंस्ड ओल्ड बर्ड के सुझाव को भूल गए और ऐसे ही बहुत दिन निकल गया।
As the creeper grew, जैसे जैसे वो छोटा सा पौधा बड़ा होता गया, ग्रू होता है पास्ट टेंस ग्रो का, जैसे जैसे वो क्रीपर बड़ा हुआ, it began winding its way up the tree. उस क्रीपर ने आगे चल के बढ़ते बढ़ते पूरे पेड़ को लपेटते हुए बढ़ता ही गया। वाइंडिंग का मतलब होता है to go in a spiral और सर्कुलर डायरेक्शन, किसी चीज़ के इर्द गिर्द जाके उसे अच्छी तरीके से लपेट लेना, वो होता है वाइंडिंग। अच्छा, डब्ल्यू आई एन डी इस स्पेलिंग का एक और चीज़ भी होता है। एक तो हमने जो अभी अभी पढ़ा वाइंड मतलब लपेट लेना, और एक और डब्ल्यू आई एन डी मतलब विंड होता है हवा यानी कि एयर। स्पेलिंग तो दोनों सेम हुए लेकिन मीनिंग और प्रोनाउंसिएशन दोनों अलग हुए। एक है वाइंड यानी कि लपेट लेना, दूसरा है विंड मतलब हवा। तो ऐसे जो दो शब्द हैं जिनके स्पेलिंग तो सेम है लेकिन डिफरेंट प्रोनाउंसिएशन है और डिफरेंट मीनिंग भी है, मतलब भी अलग है, ऐसे वर्ड्स को हम होमोनिम्स कहते हैं। यह छोटा सा ग्रामर पोर्शन जिसके बारे में हम क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करते टाइम और डिस्कस करेंगे। तो चैप्टर को आगे पढ़ते हैं। As the creeper grew it began winding its way up the tree. Began होता है पास्ट टेंस बिगिन का। उस क्रीपर ने शुरू कर दिया बढ़ते बढ़ते पूरे पेड़ को अपने में लपेट लेना। Stronger and stronger it became. जैसे जैसे वो बढ़ता गया, जैसे ओल्ड वाइज बर्ड ने बोला था, वो और भी ज़्यादा मजबूत और चौड़ा होता गया, बढ़ता ही गया। Until it was as strong as a thick rope, जब तक कि वो एक मोटे रस्सी जितना मजबूत बन गया था। वन मॉर्निंग, एक दिन सुबह को, when the geese had gone out, जब सभी गीज बाहर गए हुए थे, इन सर्च ऑफ फूड, खाने की तलाश में, a hunter came to the forest, चुपके से एक शिकारी उस जंगल में आया। So this is where the wild geese live, तो यही वो जगह है जहाँ पे वो जंगली गीज रहते हैं। He said to himself, उसने अपने आप से बोला। When they come back in the evening, आज शाम को जब वो वापस आएंगे, I shall catch them, मैं उन्हें पकड़ लूँगा। The hunter climbed up the tree, वो हंटर पेड़ के ऊपर आराम से चढ़ गया, with the help of the creeper, creeper के सहारे, जैसे कि वाइज ओल्ड बर्ड ने बहुत दिनों पहले सबको बोला था। इस क्रीपर के ऊपर अपना पैर रख के उसका सहारा लेके आराम से वो हंटर ऊपर चढ़ गया, जहाँ पे सभी बर्ड्स ने अपना घोंसला बनाया हुआ था। He got to the top, वो पेड़ के एकदम ऊपर चढ़ गया और स्प्रेड his net there, अपना जाल वहाँ पे उसने स्प्रेड आउट कर दिया, फैला दिया। Then he climb down, उसके बाद वो फिर उसी क्रीपर का सहारा लेके आराम से नीचे आ गया एंड वेंट अवे, और वापस चला गया, ताकि किसी भी को, ताकि किसी भी चिड़िया को शक ना हो। इन द इवनिंग, शाम के समय, द गीज रिटर्न्ड होम, सभी गीज वापस अपने घर में आ गए। They did not notice the net. शाम के टाइम वैसे थोड़ा अंधेरा अंधेरा होने लगता है, किसी भी चिड़िया ने अंधेरे में उस नेट को ध्यान नहीं दिया, देखा ही नहीं। As they flew into the tree, जैसे ही वो पेड़ के अंदर उड़ के गए और बैठने गए, दे वेर ट्रैप्ड, वो वहाँ पे जाके फंस गए, क्योंकि गीस के फुट कैसे होते हैं, उनके वेब्ड फीट होते हैं और उनके वेब्ड फीट नेट के अंदर जाके फंस गए। ट्रैप्ड मतलब फंस जाना, T R A P trap मतलब फंस जाना, ट्रैप्ड मतलब फंस गए, पास्ट टेंस में double P. They struggled hard, उन्होंने बहुत कोशिश की, बहुत मेहनत की, टू गेट आउट, उस नेट से बाहर निकलने की, बट could not, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सके। Help help cried the geese, सभी गीज रोने लगे, चिल्लाने लगे, बचाओ हमें बचाओ। We are caught in the hunter's net, हम सभी इस शिकारी के जाल में फंस गए हैं। ओह what shall we do, अब हम क्या करें। Don't make a fuss now, said the wise old bird. Intelligent wise old bird ने बोला कि अभी तुम शोर शराबा क्यों कर रहे हो। मेकिंग अ फस मतलब बिकमिंग एंग्री एंड कंप्लेन, कि अभी गुस्सा होके या फिर शिकायत करके क्या फ़ायदा। Long ago I told you, बहुत दिनों पहले मैंने तुम्हें बोला था, टू डिस्ट्रॉय द क्रीपर, उस छोटे से क्रीपर को ख़त्म कर दो, नष्ट कर दो। बट you did not, लेकिन तुम लोगों ने ऐसा नहीं किया। नाउ सी, अब देखो, व्हाट हैज़ हैपेंड, क्या हो गया है। टुमारो मॉर्निंग, कल सुबह, the hunter will come back, वो शिकारी वापस आ जाएगा, एंड किल अस ऑल, और हम सबको मार डालेगा। We were foolish, wept the birds, हम सब बेवकूफ़ थे। सभी पक्षी रोने लगे। वेप्ट होता है वीप का पास्ट टेंस, वीप मतलब रोना। सभी पक्षियों को अपनी गलती का एहसास हुआ, वे सब रोने लगे कि हम तो बेवकूफ़ बन गए, हमें समझ नहीं आया, आपने बहुत पहले जो बताया था वैसा ही हुआ। वी आर वेरी सॉरी, हम बहुत शर्मिंदा हैं।
We did not listen to you, हमने आपकी बात नहीं मानी। Please tell us what to do, हमें प्लीज़ बताइए कि अब हमें क्या करना चाहिए। Then listen carefully, replied the wise bird. फिर वाइज बर्ड ने बोला, ठीक है, अब ध्यान से सुनो। When the Hunter comes, कल जब वो शिकारी वापस आएगा, you must all pretend, तुम सबको ऐसा दिखाना है टू बी डेड, जैसे कि तुम मर गए हो। प्रिटेंड का मतलब होता है behaving in some way in order to believe something that is not, मतलब एक्टिंग करना, ऐसा दिखाना जैसे कि तुम डेड हो गए हो, मर गए हो। जस्ट लाई स्टिल, सिंपली एकदम चुपचाप बिना हिले डुले एकदम मरे हुए चिड़िया की तरह पड़े रहना। लाई स्टिल, लाई मतलब सोए रहना, स्टिल मतलब एकदम चुपचाप। ये देखिए, ये वाला लाई भी होमोनिम है। एक एल आई ई लाई का मतलब होता है झूठ बोलना और दूसरे एल आई ई लाई का मतलब है ले का पास्ट टेंस, यानी कि चुपचाप पड़े रहना। The hunter will not want dead birds, hunter को, शिकारी को मरे हुए पक्षी तो नहीं चाहिए होंगे। He will throw us to the ground, वो हमें खुद इस नेट से निकाल निकाल के ज़मीन पे फेंक देगा। It will then be easy for him, फिर उसके लिए बहुत ही आसान होगा टू क्लाइंब डाउन, नीचे उतरना, कलेक्ट द डेड बर्ड्स, सभी मरे हुए पक्षियों को इकट्ठा करना, एंड टेक देम होम, और सभी मरे हुए पक्षियों को इकट्ठा करके उन्हें घर ले जाना। When the last of us had been thrown down, जब हम सभी पक्षियों में से आखिरी पक्षी को भी नीचे फेंक दिया जाएगा, we must quickly get up, हम सभी को क्विकली जल्दी से उठ जाना चाहिए एंड फ्लाई अवे, और उड़ जाना चाहिए। वाइज बर्ड ने ऐसा क्यों कहा कि जब तक आखिरी चिड़िया को भी हंटर अपने जाल से निकाल के ना फेंक दे तब तक सभी पड़े पड़े एक्टिंग करते रहेंगे, प्रिटेंड करेंगे कि वो सब मरे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर बीच में ही कोई चिड़िया उड़ी या फिर उठी तो फिर हंटर को पता चल जाएगा कि अरे इसमें से आधी चिड़िया तो ऐसी सोई हुई थी, शायद दूसरी चिड़िया भी जिंदा होगी, सिर्फ सोई हुई होगी या फिर पड़ी हुई होगी। हंटर को पक्षियों के प्लानिंग का पता चल जाएगा और वो बाकी पक्षियों को नेट में से नहीं निकालेगा। इसीलिए वाइज बर्ड ने कहा कि जब तक आखिरी चिड़िया को भी शिकारी अपने जाल से खुद निकाल के नीचे ना फेंक दे तब तक सभी बाकी चिड़िया नीचे वैसी की वैसी ही पड़ी रहेंगी। ये प्लान बनाया था वाइज बर्ड ने और वही हुआ। In the morning the hunter came, सुबह को वो शिकारी वापस आया to the tree and climbed up, फिर से वो पेड़ के पास आया और ऊपर चढ़ा।
He looked at the geese in the net. उसने उन सभी गीस को अपने जाल में देखा। They all are dead, he muttered to himself. उसने चुपचाप धीमी धीमी आवाज़ में बुदबुदाकर अपने आप से बोला, ये सभी गीस तो मर गई हैं। He threw them out of the net one by one. उसने एक के बाद एक सभी पक्षियों को नेट में से निकाल निकाल के बाहर फेंकता गया। थ्रू है पास्ट टेंस थ्रो का। The birds lay still until the last one had been thrown down. सभी चिड़िया वैसी की वैसी ही पड़ी हुई रही, सोई हुई रही ज़मीन पे, जब तक कि आखिरी चिड़िया को भी नीचे उसने नहीं फेंक दिया। देन ऑल एट वंस, फिर सभी एक साथ, दे ऑल गॉट अप, एक साथ सभी उठ गए। फ्लैप्ड देयर विंग्स, अपने पंखों को ऊपर नीचे ऊपर नीचे हिलाना शुरू किया। एंड फ्लू अवे, और एक साथ उड़ के चली गई। फ्लू है पास्ट टेंस फ्लाई का, दूर उड़ के सभी चले गए। The hunter was taken by surprise. शिकारी को इससे ज़्यादा हैरानी कभी नहीं हुई थी। उसने ऐसा होगा कभी सोचा ही नहीं था। From the top of the tree, उस ट्री के एकदम ऊपर से, ही वॉच्ड, उसने देखा, all the geese fly away, कि सभी गीज एक साथ उड़ के चले जा रहे हैं। ये है इम्पोर्टेंस यूनिटी का और ये है इम्पोर्टेंस वाइज पीपल की बातें मानने का। तो इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिलता है? The first learning is we should always listen to wise people, elder people like our parents and our teachers. क्योंकि ऐसी बहुत सारी बातें जो आपने नहीं देखी या फिर आपको नहीं पता, वो सब बातें पेरेंट्स को और टीचर्स को पता होती हैं और इसीलिए वो आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। और दूसरी चीज़ हमने ये सीखी कि यूनिटी इज़ स्ट्रेंथ. हमेशा सबके साथ मिल के काम करेंगे तो सफलता ज़रूर मिलेगी। अगर एक भी गीज़ बीच में उठकर ही अपनी जान बचाने के लिए भाग जाता, वो तो भाग जाता, लेकिन बाकी सभी गीज़ फंस जाते। इसीलिए दूसरों को बचाने के लिए भी आखिरी गीज़ के नेट से निकलने तक सभी गीज़ नीचे पड़े रहे ताकि सबकी जान बच सके। That is why being in unity is very important. Let's see the new words one more time. Geese is the plural of goose. Goose एक तरीके का लार्ज वेब्ड फूट वाला बर्ड होता है। क्रीपर एक ऐसा प्लांट होता है जो ज़मीन पर ही आगे आगे बढ़ता है या फिर उसे ऊपर चढ़ने के लिए किसी चीज़ की सपोर्ट की ज़रूरत होती है, जैसे किसी पेड़ का सपोर्ट या फिर किसी दीवार का सपोर्ट।
वाइंडिंग, वाइंडिंग होता है किसी चीज़ को लपेट लेना, टू गो इन सर्कुलर या फिर स्पाइरल डायरेक्शन। मटर्ड, मटर्ड का मतलब होता है to speak in a low tune, धीरे धीरे धीमी आवाज़ में बुदबुदाना। फ्लैप्ड, फ्लैप्ड होता है ऊपर नीचे ऊपर नीचे पंखों को फड़फड़ाना, जैसे पक्षी उड़ने के लिए अपने पंखों को फड़फड़ाते हैं। So that was the end of part 1 video and the explanation of this chapter. अगर आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आया तो ज़रूर लाइक बटन को प्रेस कीजिए ताकि मुझे भी समझ में आए कि आपने इस चैप्टर को एंजॉय किया और अच्छे से समझा। इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स हम अपने पार्ट 2 वीडियो में सॉल्व करेंगे, जिसका लिंक आपको प्लेलिस्ट में या फिर इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। We will meet very soon with our part 2 video. Till then, thank you very much and God bless you all.
Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.